बिहार के लगभग 150 से ज्यादा गांव इस वक्त पर बाढ़ के पानी में डूब चुके हैं। अगर केवल सुपौल जिले की बात की जाए तो 120 गांवों में बाढ़ का पानी आ चुका है। और बाढ़ का पानी क्यों आ रहा है? तो नेपाल लगातार कोसी नदी में, गंडक में पानी डिस्चार्ज कर रहा है। अब सुबह-सुबह की खबर बताते हैं कि लोग अभी अपनी बिस्तर पे थे, तब तक खबर आती है कि नेपाल से दो लाख तिरपन हजार क्यूसेक पानी छोड़ा जा चुका है। बिहार में बाढ़ से स्थिति बिगड़ रही है। अलग-अलग गांवों में जो गांव है वो टापू बन चुका है। गांव में पानी आ चुका है। लोग अपने घरों को छोड़कर बच्चों को लेकर नाव के सहारे गांव से बाहर निकल रहे हैं। और यही बाढ़ की आपको हम तस्वीर, कहानी आगे एक एक करके बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। यह वीडियो स्ट्रीट लर्निंग के द्वारा प्रायोजित है। इस रक्षाबंधन स्ट्रीट लर्निंग लाया है आपके लिए एक खास ऑफर, जहां बिहार पुलिस तथा एसटीईटी एग्जाम की टेस्ट सीरीज मात्र इक्यावन रुपया में आपको मिलेगी और बीपीएससी की पूरी टेस्ट सीरीज मात्र चार सौ निन्यानवे रुपया में आपको स्ट्रीट लर्निंग देगा, जहां पर लाखों सवालों का टेस्ट सीरीज आपके पास आएगा। और इसके जरिए क्या होगा तो आपका परीक्षा पास करना बेहद आसान हो जाएगा। टेस्ट सीरीज खरीदने के लिए आप इनके वेबसाइट स्ट्रीट लर्निंग ईडीयू डॉट कॉम पर जाइए या प्ले स्टोर पर इनका जो ऐप है स्ट्रीट लर्निंग ईडीयू ऐप, उसको डाउनलोड कीजिए। अधिक जानकारी के लिए आपको स्क्रीन पर सारा डिटेल दिख रहा होगा। जल्दी कीजिएगा क्योंकि जो ऑफर है वो केवल रक्षाबंधन तक है। और अपने बहनों को ऑफिसर बनाइए स्ट्रीट लर्निंग के टेस्ट सीरीज को पढ़ाकर। अब वापस आते हैं अपने खबर पर। जो बिहार में बाढ़ की स्थिति है वो कैसे बिगड़ रही है, दरा-, दरअसल इसको एक एक करके समझिए। सुपौल के 120 गांवों में इस वक्त पर कहा जा रहा है कि बाढ़ का पानी है। मीडिया रिपोर्ट्स में 120 गांवों का जिक्र हो रहा है। अब सुपौल कोई इकलौता नहीं है। कोसी का वो जो पूरा क्षेत्र है वहां पर कोसी के किनारे पड़ने वाले गांवों में लगातार पानी आ रहा है या बांध पर दबाव बढ़ रहा है। दबाव इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि नेपाल से लगातार कई कई लाख क्यूसेक पानी जो है वो डिस्चार्ज किया जा रहा है। अब आपको या हमको लग सकता है कि हमारे यहां बारिश नहीं हो रही है, लेकिन पानी आने का फॉर्मूला थोड़ा अलग होता है। अब पहाड़ पर बारिश हो रही है तो वो पानी इकट्ठा होता है और उसी पानी को नेपाल डिस्चार्ज करता है, जिसके कारण बिहार में बाढ़ आता है। अब अगर बेतिया की बात की जाए तो बेतिया के पंद्रह गांवों में बाढ़ का पानी घुस चुका है। पंद्रह गांव के लोग इस वक्त पर चारों तरफ से घिर चुके हैं। इसके अलावा हमने एक और पढ़ा कि सहरसा के बारह गांव जो है उनका संपर्क टूट चुका है।
वहां के रहने वाले लोगों से बाहर के लोगों का संपर्क खत्म है। वे लोग अगर कहीं आना जाना चाहते हैं तो एक ही रास्ता है उनके पास कि वो अपनी नाव में बैठे और इसी प्रकार से नाव में बैठकर पानी से होते हुए किसी दूसरे गांव में जाएं। यह सब कुछ बिहार के अलग अलग हिस्सों की कहानी और लगभग लगभग आप कहिए मानकर चलिए कि इस वक्त पर 150 गांव लगभग बिहार के बाढ़ की पानी में डूब चुके हैं। आप यहां पर स्थिति देखिए, लोग, औरत, बच्चे, हर कोई बाढ़ की पानी में अपने आप को संभालते हुए वहां से बाहर निकल रहा है, क्योंकि वहां पर वो कहां रहेगा, कहां खाना बनाएगा, इसका कोई अता पता नहीं। लोग गांवों को छोड़कर आसपास की जो ऊंची सड़कें हैं, नेशनल हाईवे वगैरह है, वहां पर सड़क के ऊपर जाकर उसके किनारे आश्रय ले रहे हैं, वहां पर अस्थायी रूप से अपना घर बना रहे हैं कि कुछ दिन तक हम वहां पर रहें, जब बाढ़ का पानी खत्म होगा तो फिर वापस अपने गांव में आ जाएंगे। फिलहाल बिहार में बाढ़ की स्थिति जो अब तक है उसको हमने आपके सामने रख दिया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बाढ़ का जायजा लेने के लिए तमाम जगहों पर जाते भी हैं, जा भी रहे हैं, तमाम नेता दौरा कर रहे हैं। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे बाढ़ को लेकर कुछ और जानकारी, नदियों में नेपाल पानी छोड़ रहा है इसको लेकर कोई और अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक हम जनता जंक्शन के माध्यम से पहुंचाएंगे। आप इन तमाम तस्वीरों को देखिए, बाकी आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।